दोस्तों नमस्कार, कहिए कैसे हैं आप सब। फ्रेंड्स, पिछले दिनों हम लोगों ने Tense के बारे में पढ़ा था। Tense तीन प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। और उसके जो फॉर्म होते हैं उसमें से present simple के बारे में पढ़े थे, है ना। तो हम क्या करेंगे आज, present simple के जो एग्जाम्पल्स होते हैं, सेंटेंस कैसे बनाना है, सेंटेंस को निगेटिव कैसे बनाएंगे। तो आज जो present simple के हम negative sentence के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि अगर हम Tense का ज्ञान हमारे पास है लेकिन अगर वास्तविक ज्ञान नहीं है तो हम इंग्लिश स्पीकिंग ढंग से नहीं कर पाएंगे दोस्तों। तो अगर हम चाहते हैं कि हम इंग्लिश में फ्लुएंटली बात करें तो हमें इस चीज़ का पता होना चाहिए कि negative sentence हम कैसे बनाते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस भी कैसे बनाते हैं और negative sentence भी कैसे बनाते हैं दोस्तों present simple का। तो इसी के रिगार्डिंग मैंने दोस्तों कुछ फॉर्मूले बनाए हैं जो हमेशा से लोगों को पता होता है। जैसे पर्सन तीन प्रकार का होता है, first person, second person, third person. First person में होता है आई वी, आई वी मतलब आई, मैं और हम लोग, है ना। सेकेंड पर्सन जिससे हम बात करते हैं वो हो गया यू, है ना। तो फर्स्ट पर्सन और सेकेंड पर्सन के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है प्लस ऑब्जेक्ट लगता है, है ना। उसी प्रकार से अगर हम निगेटिव बनाते हैं सेंटेंस तो वर्ब के आ, क्या बोलते हैं सेंटेंस के फर्स्ट पर्सन और सेकेंड पर्सन के साथ हम सब्जेक्ट के साथ डू नॉट का प्रयोग करते हैं और डू नॉट का प्रयोग करने के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है, ठीक है दोस्तों। उसी प्रकार से एक दे होता है, दे बहुत सारे लोगों के लिए दे का प्रयोग होता है, है ना, दे, वे, तो उसके साथ भी हम डू नॉट का प्रयोग करते हैं। अगर पॉजिटिव सेंटेंस बनाते हैं तो उसके साथ दे के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तीसरा है दोस्तों थर्ड पर्सन, जैसे ही, शी, इट, और जो ही, शी, इट इसके साथ हम हमेशा वर्ब में एस और ई एस लगाते हैं, वो तो पता ही आपको। लेकिन जब हम इसको निगेटिव बनाएंगे तो इसमें डज नॉट का प्रयोग होगा, डज नॉट का प्रयोग होगा, जैसे he does not, she does not, it does not, है ना। तो इस प्रकार से प्रयोग होगा और उसके साथ हम ऑब्जेक्ट लगाएंगे दोस्तों, ठीक है। उस प्रकार और एक चीज़ और मैं बताना भूल गया आपको, जैसे प्लूरल सेंटेंसेस होते हैं, जैसे these boys, these girls, these chairs, है ना, बॉयज या बॉयज, गर्ल्स, डॉक्टर्स, टीचर्स, ये जो प्लूरल सेंटेंसेस है इसमें हमेशा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। दूसरा, ये जो जब इसको निगेटिव बनाते हैं तो उसमें डू नॉट का प्रयोग किया जाता है, और जब भी हम डज नॉट फर्स्ट फॉर्म हो, सेकेंड फॉर्म हो, थर्ड फॉर्म, फर्स्ट पर्सन हो, सेकेंड पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, जब भी हम डू नॉट और डज नॉट का प्रयोग करते हैं तो ध्यान में ये रखना है कि हम हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे दोस्तों। वहाँ पे वर्ब में एस और एस नहीं लगेगा दोस्तों। तो दोस्तों शुरू करते हैं। हमने कुछ सेंटेंस बनाए हैं दोस्तों, जो अगर आप मेमोराइज कर लेते हैं तो आपको इंग्लिश बोलने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों। एक चीज़ और, अभी तक आपने मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और साथ साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि अब बेल आइकन दबा के ऑल कीजिएगा तो हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और हमारा वीडियो देखने से वंचित नहीं रहेंगे दोस्तों। तो लीजिए दोस्तों शुरू करते हैं। मैं पढ़ता हूँ, आई रीड। हम लोग खेलते हैं, वी प्ले। तुम रोते हो, यू वीप। वह चाय बनाती है, शी मेक्स टी। वह रोज खेलता है, ही प्लेज डेली। वे लिखते हैं, दे राइट। दोस्तों ये है पॉजिटिव सेंटेंसेस present simple का। इसी को अगर हम निगेटिव बनाएंगे तो निगेटिव बनाना बहुत ही आसान है। जो फॉर्मूला बताया हूँ उसी प्रकार से बनाता है, बनाना है। जैसे मैं पढ़ता हूँ तो आई रीड, तो इसका निगेटिव होगा मैं नहीं पढ़ता हूँ, आई डू नॉट रीड। हम लोग खेलते हैं, वी प्ले। हम लोग नहीं खेलते हैं, we do not play. Sita गीत गाती है, Sita sings a song. Sita गीत नहीं गाती है, Sita does not sings a song, sing a song. इसमें एस और एस नहीं लगेगा दोस्तों। लोग मैदान में टहलते हैं, people walk in the field, people walk in the field. यहाँ पे वॉक इसलिए लगा है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं दोस्तों, तो जब भी प्लूरल होता है तो उसमें एस आई एस नहीं लगता है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में दोस्तों। तो लोग मैदान में टहलते हैं, people walk in the field. लोग मैदान में नहीं टहलते हैं तो people do not walk in the field. वह चाय बनाती है, शी मेक्स टी, तो इसका निगेटिव होगा नहीं बनाती है, वह चाय नहीं बनाती है तो she does not make tea, she does not make tea. मैं हंसता हूँ, आई लाफ। मैं नहीं हंसता हूँ, आई डू नॉट लाफ। तुम रोते हो, यू वीप। तुम नहीं रोते हो, यू डू नॉट वीप। हम लोग दौड़ते हैं, वी रन। हम लोग नहीं दौड़ते हैं, वी डू नॉट रन। वे लिखते हैं, दे राइट। वे नहीं लिखते हैं, दे डू नॉट राइट। हरी सोता है, हरी स्लीप्स। हरी नहीं सोता है, हरी डज नॉट स्लीप। शिक्षक पढ़ाते हैं, शिक्षक पढ़ाते हैं, टीचर टीचेज। शिक्षक नहीं पढ़ाते हैं, टीचर डज नॉट टीच। हरी सोता है, हरी स्लीप्स। हरी नहीं सोता है, हरी डज नॉट स्लीप। मैं अंग्रेजी बोलता हूँ, आई स्पीक इंग्लिश। मैं अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ, I do not speak English. मैं अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ, I do not speak English. मैं अंग्रेजी बोलता हूँ, आई स्पीक इंग्लिश। मैं अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ, I do not speak English. मेरे पिताजी टहलते हैं, my father walks. My father walks. मेरे पिताजी नहीं टहलते हैं, my father does not walk. My father does not walk. ये लड़के फुटबॉल खेलते हैं। हाँ, यहाँ देखिए ध्यान देने वाली बात है, ये लड़के मतलब these boy, तो ये क्या हो गए, प्लूरल हो गए। तो इसके साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है और जब हम निगेटिव बनाते हैं तो उसमें डू नॉट का प्रयोग होता है दोस्तों। तो ये लड़के फुटबॉल खेलते हैं, these boy, these boys play football. ये लड़के फुटबॉल नहीं खेलते हैं, these boy do not play football. These boy do not play football. वह रोज खेलता है, ही प्लेज डेली। वह रोज नहीं खेलता है, he does not play daily. Ram और मोहन तैरते हैं, Ram and Mohan swim. Ram और मोहन को दो को मिला के क्या हो गए, ये सब प्लूरल हो गए, एक से ज़्यादा लोग हो गए तो प्लूरल हो गए दोस्तों। तो यहाँ पर भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा, राम एंड मोहन स्विम। तो इसका निगेटिव होगा, राम और मोहन नहीं तैरते हैं, Ram and Mohan do not swim. मेरी माँ मुझे प्यार करती है, मेरी माँ मुझे बहुत प्यार करती है, my mother loves me a lot. My mother loves me a lot. My mother does not loves me a lot. My mother does not loves me a lot. यह लड़का रोज व्यायाम करता है, this boy takes exercise daily. This boy takes exercise daily. तो इसका निगेटिव होगा दोस्तों, यह लड़का रोज व्यायाम नहीं करता है, this boy does not take exercise daily. मैं पाँच बजे उठता हूँ, I get up five o'clock in the morning. मैं पाँच बजे नहीं उठता हूँ, I do not get up five o'clock. I do not get up five o'clock. सूरज पूरब में उगता है और पश्चिम में डूबता है, the the sun rises in the east and sets in the west. दोस्तों यहाँ ध्यान देने वाली बात ही है, इसका निगेटिव नहीं होगा। क्यों? सूरज हमेशा पूर्व में ही उगता है और पश्चिम में डूबता है। तो don't try to make negative sentences regarding this sentence. Okay, तो दोस्तों ये था हमें बोल बोल कर पढ़ाने का नया अंदाज। इससे क्या होगा, आप बोलिएगा तो आप सीख पाएंगे, क्योंकि आपके पास नॉलेज तो भरा पड़ा है Tense के रिगार्डिंग, लेकिन आप एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। तो how to express yourself, how to speak English fluently, तो it is required to have more you speak more you learn, है ना। तो आपने क्या करना है, बोल बोल के एकदम धज्जियां उड़ा देनी है सेंटेंसों का। और ऐसा ही मैं सेंट-, अगले एपिसोड में दोस्तों क्वेश्चंस लेके आऊँगा, direct question, W H question. तो प्लीज़ हमारे साथ इस चैनल पर बने रहिए और हमारे साथ जो पढ़ाई का जो नया देसी अंदाज है, ठेठ देसी अंदाज, उसका आनंद लीजिए दोस्तों। और इस चैनल पे मैं बहुत कुछ लाने वाला हूं दोस्तों। आशा करता हूं ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों को पक्का शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, कमेंट करना ना भूले। आप लोग बहुत कंजूसी करते हैं, हम इतना लिख के डालते हैं, और इतना मेहनत करते हैं और आप लोग एक कमेंट करने के लिए भी शर्म आती है। तो शर्म वाली काम नहीं करना है कि हमें शर्म आता है। उंगली को थोड़ा सा कष्ट दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए कि हाँ ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो अच्छा, बुरा लगा तो बुरा बोल दीजिए, हम उसमें और इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।